देखिए, नारी को लेकर के भारतीय अवधारणा पूरे संसार से अलग आती है। हम वो नहीं है कि एडम की बाईं तरफ़ की पसली निकाल करके नारी को बनाया। हमारे यहाँ ब्रह्म ने जब संसार का निर्माण शुरू किया, ब्रह्म को अगर ऋग्वेद के नवे मंडल का नासदीय सूक्त देखेंगे या सांख्य वर्णन देखेंगे आप उपनिषद का, तो उसमें ब्रह्म अपनी सुषुप्त अवस्था से जैसे ही स्वप्न अवस्था में, जागृत अवस्था में और तुरीय अवस्था में आते हैं, तो वो सबसे पहले एक छोटा सा अणु बनाते हैं, जिसको हम परमाणु कह सकते हैं या परमाणु से भी छोटा प्रोटीन कह सकते हैं। वो प्रकृति का है, वो नारी का रूप है। फिर उसे पूर्ण करने के लिए पुरुष बनाया। हमारे यहाँ नारी को पुरुष से श्रेष्ठ माना गया है। इसमें ऋग्वेद में जो परिवार को लेकर के, विवाह को लेकर के ऋचाएं हैं, मैं समझता हूँ 20-25 ऋचाएं तो ऋग्वेद में हैं, तो उसमें एक ऋचा में तो ये कहा गया है उन्होंने, जैसे ऋग्वेद के अगर चौथे मंडल के चौदहवें सूक्त की तीसरी ऋचा अगर आप देखेंगे तो उन्होंने कहा है, नारी से आह्वान किया है कि तू स्वयं को पहचान और देवों के हितार्थ कार्य कर। इसका अर्थ है कि नारी देवों के हितार्थ भी काम कर सकती है। ऋग्वेद के दसवें मंडल में सैंतालीसवें सूक्त की तीसरी ऋचा, जिसमें नारी को कहा है कि तू विद्या अलंकृता और विदुषी नारी है। यजुर्वेद में नारी की सेना बनाने का उसमें वर्णन आया है। अगर दुर्गा सप्तशती आप अगर देखें तो दुर्गा सप्तशती में देवी की अभ्यर्थना के में एक श्लोक में ये भी आया है कि ये जो गुण आप में है वो संसार की समस्त नारियों में है। तो ये नारी की हमारे यहाँ श्रेष्ठ है। और ब्रह्म ने चूंकि अपना प्रतिरूप नारी को माना, ब्रह्म जो कि अव्यक्त है, ब्रह्म अनादि है, ब्रह्म अनंत है। ब्रह्म की ये विशेषता है कि उसमें से पूर्ण में से पूर्ण चला जाए तब भी वो पूर्ण रहता है। एक सृष्टि का निर्माण करने के बाद भी ब्रह्म नई सृष्टि का निर्माण करता है। तो ब्रह्म ने ये कहा, परम ब्रह्म ने, कि तुम मेरा प्रतिरूप हो। वो एक संतान को गर्भ में तैयार करती है, जन्म दे करके दूसरी संतान के लिए भी तैयार होती है। ऐसा नहीं है कि संतान को अगर एक आंख आ गई है तो माँ की एक आंख कम हो गई। पूर्ण संतान को जन्म दे करके भी वो पूर्ण रहती है और नई पूर्ण संतान के लिए तैयार रहती है। इसलिए भारत में नारी की श्रेष्ठता रही है। भारत में स्वयंवर का अधिकार पुरुष को नहीं था, स्वयंवर का अधिकार नारी को था। आप देख लें स्वयंवर, देवी रेणुका का स्वयंवर देख लें, सीता का आप स्वयंवर देख लें, सारे के सारे स्वयंवर हमारे यहाँ रहे हैं। फिर हमारे यहाँ सती प्रथा भी नहीं रही है। सती प्रथा अगर होती तो क्या राम राज्य में आप देखें कि बाली की पत्नी ने सती हुई क्या, रावण की पत्नी सती हुई क्या, पुनर्विवाह हुए इन सबके। महाभारत इतना बड़ा महाभारत निकल गया है, इसमें सहस्त्रों, हजारों, लाखों, करोड़ों लोग मारे गए, किसी ना कोई नारी सती नहीं हुई है। तो हमारे यहाँ ये व्यवस्था नहीं थी। तो हमारे यहाँ नारी को श्रेष्ठ स्थान रहा है और नारी को केंद्र माना है और नारी को ये माना गया है कि व्यक्ति निर्माण और समाज निर्माण, ये कहा गया है कि देवता वहीं रमण करते हैं जहाँ नारी की पूजन होती है। ये निर्देश दिए गए हैं कि सबसे अच्छी श्रेष्ठ कोई मित्र हो सकती है तो वो नारी है, और श्रेष्ठ कोई गुरु हो सकती है वो नारी है। तो बच्चे की पहली गुरु तो माँ को कहा है, वो नारी तो है। तो माँ के रूप में हो या पत्नी के रूप में हो, परिवार के प्रमुख के रूप में हो, तो नारी की श्रेष्ठता भारत में सर्वोच्च रही है।